एक और आ गया ऐसा समय जहां एक ग्रह अपने ही घर में बैठकर आपको अपार लाभ देने वाले हैं। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ग्रहों के सेनापति के बारे में। अभी तक शनि अपनी राशि मकर कुंभ राशि में विराजमान है, जो उनकी अपनी राशि है। अब यहाँ मंगल जो कि वृश्चिक राशि और मेष राशि के स्वामी हैं, स्वराशिगत होने वाले हैं। ग्रहों के सेनापति मंगल का अपनी राशि में जाना बहुत बड़े परिवर्तन का संकेत देगा, क्योंकि अभी तक मंगल कहाँ विराजमान है? तुला राशि में बैठे हुए हैं। और अब आने वाली 16 तारीख को दीपावली का पर्व खत्म होते ही 16 नवंबर को मंगल का राशि परिवर्तन होगा। और मंगल कहाँ जाने वाले हैं? अपनी राशि वृश्चिक राशि में। वृश्चिक राशि में मंगल का आना, अपने घर आना बड़े-बड़े बदलावों का कारण बनेगा। कोई भी ग्रह जब अपने घर में आता है तो बड़ा प्रसन्न, बड़ा बलशाली होकर आता है और अपने घर में बैठकर कई तरह के ऐसे परिणामों को देता है जो वाकई में यादगार बन जाते हैं। देखिए, मंगल को आप कैसे जानते हैं? मंगल एक भूमि पुत्र हैं। मंगल उग्र कहे जाते हैं, सबसे अधिक एनर्जेटिक हैं और पुरुष प्रधान ग्रह हैं। इसके अलावा मंगल एक चीज़ के लिए और बड़ा जाना जाता है, मंगल दोष। ये अक्सर जातकों के विवाह संबंधित परेशानियां भी देता है। तो मंगल ग्रह जो हैं उसके अंतर्गत जो लोग आते हैं ना, वो बड़े गर्म स्वभाव वाले, बड़े क्रोध के देखे जाते हैं, यानी क्रोधी ज़्यादा देखे जाते हैं, छोटी-छोटी बातों पर गुस्से करने वाले देखे जाते हैं। लेकिन जब मंगल मौजूद होता है सकारात्मक रूप में, तो ये व्यक्ति को इतनी बड़ी-बड़ी काम करने की क्षमता देता है, बड़े से बड़े जोखिम लेने की क्षमता देता है। ये व्यक्ति के अंदर बहुत अधिक साहस देता है, ये व्यक्ति को जुनूनी बनाता है, दृढ़ संकल्प ये व्यक्ति को प्रदान करता है। मंगल ऐसे ही नहीं, मंगल की बहुत बड़ी-बड़ी विशेषताएं होती हैं और ऐसे ग्रहकार अपनी ही राशि में आना कुंभ राशि के जातकों के लिए विशेष रूप से फलदायी है, क्योंकि ये आपका कर्म का भाव है, ये आपका करियर का, आपके व्यवसाय का, आपके कर्म का भाव है। अब यहाँ कर्म भाव के स्वामी आ रहे हैं अपने कर्म भाव में, तो आपके लिए अब यहाँ 16 नवंबर से यानी दीपावली का पर्व खत्म होते ही कैसे योग बनने वाले हैं और क्या उपाय आप कर सकते हैं और इनकी दृष्टि क्या कुछ करने वाली है, ये सारी जानकारी मिलेगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब अभी कर लें। अब 16 नवंबर को मंगल आएंगे यहाँ, सुबह को 10 बजे ही इनका राशि परिवर्तन हो जाएगा अपनी राशि में। और अपनी राशि देखिएगा, कोई भी ग्रह अपने घर में आता है ना, सबसे पहली चीज़ तो अपने ग्रह में बैठ, अपने घर में बैठकर वो अपने घर से संबंधित चीज़ों को परेशान नहीं करता है।
वो अपने घर को हमेशा सुखी देखना चाहता है। ये आप सबसे पहले आपके लिए जानना ज़रूरी है। और मंगल बहुत बड़ी बड़ी चीज़ों के कारक हैं, सरकार जैसी चीज़ के, राजनीति जैसी चीज़ के कारक मंगल कहे जाते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए ये दसवां भाव है और दसवां भाव जो कुंडली में हमारे लिए होता है वो हमारे करियर से जुड़ा होता है। तो करियर भाव के स्वामी मंगल करियर भाव में ही लौट रहे हैं। अब ये आपके लिए क्या करेंगे, किस तरह के रिजल्ट आपके लिए देने वाले हैं? तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अगर आप किसी भी तरह राजनीति के फील्ड से जुड़े हैं, सरकार के क्षेत्रों से, सरकार की चीज़ों से आप जुड़े हुए हैं, तो वहाँ आपको सहयोग ज़रूर प्राप्त होने वाला है। आपका दृष्टिकोण में भी बदलाव देखने को मिलेगा। इस राशि के प्रवक्ता के, अगर आप प्रवक्ता हैं भारत सरकार के, सरकार किसी भी पार्टी के आप प्रवक्ता हैं, तो आपके लिए यहाँ बहुत अच्छे योग बनेंगे। आपको बस जल्दबाजी नहीं करनी है, बेहद ही समझदारी, चतुर तरीके से आप काम करते हुए नजर आएंगे। और साथ में अगर आप सरकार की कुछ योजनाएं ले रहे हैं तो वो आ, आपकी जो योजनाएं हैं वो बड़ी अच्छी सी योजनाएं काम करने वाली हैं। कोई नेता आपकी बड़ी मदद करने वाला है। इसके अलावा जिस चीज़ के मंगल कारक हैं वो चीज़ दूसरी है, सेना, पुलिस, नौसेना, ये चीज़ें मंगल से जुड़ी हुई हैं। अगर आपको इनमें जॉब प्राप्त करनी है तो ये समय आपके लिए बहुत शुभ है कि आप इन चीज़ों में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत आपको अच्छे रिजल्ट दिला सकती है, गवर्नमेंट जॉब आपकी लगा सकती है। इसके अलावा मंगल किस चीज़ के कारक है? चिकित्सा के क्षेत्र के कारक कारक हैं। अब आप समझ लिए, अगर आप चिकित्सा के क्षेत्र में काम करते हैं, फार्मेसी के फील्ड में काम करते हैं, तो आपके लिए उन्नति होनी तय है। आपको विकास देखने को मिलेगा और आप जनता की सेवा तो करेंगे ही करेंगे। IT industry, software industry, इन में जुड़े लोगों को भी ज़बरदस्त सफलता देखने को मिलेगी। या फिर कई क्षेत्रों के लेखक हैं, जो आप लेखक हैं अगर, तो वो तो फलेंगे फूलेंगे। इसके अलावा योग प्रशिक्षक हैं, योग सिखाते हैं, योग का किसी भी तरह से काम करते हैं, चाहे आप ऑनलाइन सिखाते हैं, ऑफलाइन सिखाते हैं, किसी भी तरह के योग से आप जुड़े हुए हैं, जिम है आपका, तो ऐसे लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमा पाएंगे, ज़्यादा लाभ उठाते हुए नज़र आ रहे हैं ऐसे लोग। मंगल का करियर भाव में बैठकर ये सारी चीज़ें आपके करियर से जुड़ी हैं और अब आपके करियर में ही यहाँ चार चांद लगने वाले हैं, यानी आपके करियर के लिए तो ये ज़बरदस्त लाभ देने वाले साबित होंगे। अब मंगल देखिए यहाँ जब बैठेंगे, अब मंगल की जो दृष्टि है वो भी बड़े कमाल की होगी। अब मंगल आपके दसवें भाव में बैठकर आपके लगन पर दृष्टि डालेंगे, आपके जो चौथा भाव है उस पर दृष्टि डालेंगे और साथ में मंगल की जो दृष्टि होगी वो होगी दूसरे भाव पर। अब ये जो मंगल की दृष्टि है ये बड़ी लाभदायक रहने वाली है। ये आपको अधिकारवादी बनाएगी, ये आपको अपने बारे में सोचने पर मजबूर करेगी कि अपने आप को आप कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, आप अपने लिए किस तरह के कामों के ज़रिए अपने आप को ऊपर लेकर जा सकते हैं। चौथे भाव पर दृष्टि आपकी माता के साथ आपकी बॉन्डिंग को बहुत अच्छा सुधारेगी। घर परिवार में बड़ा अच्छा आपको सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। साथ में पंचम भाव पर जो दृष्टि होगी, शिक्षा विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छी है। स्टूडेंट्स के लिए ये समय होगा अपने जो करियर प्राप्त करना चाहते हैं, तो मैं बता चुकी हूँ गवर्नमेंट जॉब के लिए आप पाना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा महीना ये रहेगा 16 नवंबर से। इसके अलावा आप किसी तरह के बिल्डिंग के उससे काम से जुड़ना चाहते हैं, उसके लिए आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यानी आप अपने करियर की शुरुआत कर सकते हैं। व्यापार करने के लिए भी, नए स्टार्टअप को शुरू करने के लिए भी ये समय अच्छा रहेगा। अब देखिए मंगल एक एक चीज़ और कराते हैं, यात्राओं का बड़ा तगड़ा लाभ देते हैं ये, क्योंकि यात्राओं के कारक हैं, तो आपको विदेश यात्रा का मौका भी मिल सकता है। ये पंचम भाव पर दृष्टि जो मंगल की होगी बहुत अच्छे लाभ देगी। प्रथम भाव पर जो दृष्टि है वो क्या करने वाली है, ये प्रथम भाव पर दृष्टि आपके लिए आपके व्यक्तित्व को निखारेगी, लेकिन मंगल क्योंकि क्रोधी ग्रह हैं तो आपके क्रोध को थोड़ा सा बढ़ा सकती है। छोटी छोटी बातों पर चिढ़ जाना, छोटी छोटी बातों को आ, लंबा खींच देना, तो इस चीज़ को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। मैं आपको उपाय बताऊंगी, उपाय आपको ज़रूर करने हैं। हालांकि मंगल आपको अच्छे रिजल्ट देंगे, प्रेम जीवन के मामले में भी अच्छे रिजल्ट देने वाले हैं, प्रेम विवाह के भी ये योग बनाएंगे, लेकिन बस आप उपाय ज़रूर कर लें। मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करना शुरू करें और जो गरीब होते हैं उनको या तो आप लाल दाल उनको दान कर सकते हैं या उनको कपड़े का दान कर सकते हैं। इन चीज़ों को अगर आप करेंगे तो कहीं ना कहीं मंगल का जो प्रभाव है ना वो आपको कम देखने को मिलेगा, जो नेगेटिव है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।